हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, इसके दो पार्ट हैं, इसमें हमें verify करना है। मतलब सिंपल ये है कि हमें फार्मूला प्रूव करना है, ठीक है। तो पहला जो है यहाँ पे दिया गया है x cube plus y cube is equal to x plus y under bracket x square minus x y plus y square, ठीक है। एक तो हमें ये प्रूव करना है, दूसरा हमें प्रूव करना है x cube minus y cube is equal to under bracket x minus y bracket close under bracket x square plus x y plus y square. ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। ये पॉलिनोमियल चैप्टर से क्वेश्चन लिया गया है। तो ये दो क्वेश्चन है, मैं इनको दो पार्ट में डिस्कस करूंगा, ठीक है। आप कहेंगे तो मैं एक ही पार्ट में बना दूंगा, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं अभी पहला क्वेश्चन बना रहा हूँ इस video में, दूसरा पार्ट इसके दूसरे video में मिलेगा, ठीक है। तो हमें क्या प्रूव करना है, हमें प्रूव करना है x cube plus y cube is equal to x plus y x square minus x y plus y square, ठीक है। तो यहाँ पर इसको करने के लिए हम सबसे पहले एक आइडेंटिटी लेंगे, वो लेंगे x प्लस वाई का होल क्यूब, है ना, by using x plus y whole cube. अब कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको x प्लस वाई का होल क्यूब याद है, जिनको जिनको याद है जरा एक बार बताओ, है ना, video को पॉज करके बताओ, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। X cube plus y cube plus three x y under bracket x plus y, ये होता है इसका क्या आइडेंटिटी, x प्लस वाई का होल क्यूब। तो अभी देखो हमको ये चाहिए ना x cube plus y cube, वो हमें यहाँ पे दिख रहा है। आप ध्यान से देखोगे तो इस सेक्शन में आपको x cube plus y cube दिख रहा है। तो जब आपको ये चाहिए तो इसके बाकी वाला जो पोर्शन है वो इधर भेज दीजिए, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो कि थ्री का साइन कैसा है, पॉजिटिव, तो इधर आके क्या होगा, निगेटिव। तो यानी कि ये x plus y whole cube minus ये वाला सेक्शन थ्री एक्स वाई और ये वाला फिर हो जाएगा एक्स प्लस वाई। ध्यान देना है यहाँ पर बहुत स्टूडेंट एक गलती और करते हैं, जैसे हमने कहा कि इसको छोड़ के ये पूरा टर्म इधर आएगा, दूसरी साइड आएगा, तो इसका साइन बदल जाएगा, बिल्कुल बदल जाएगा। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट इसकी भी साइन बदल देते हैं जो ब्रैकेट के अंदर है। देखिए ये इसके इंटू में है, यानी ये एक ही टर्म में है, तो इस ब्रैकेट के अंदर का साइन नहीं बदलेगा, यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर प्लस ही रहेगा, सिर्फ और सिर्फ थ्री का साइन बदल के माइनस हो जाएगा।
Is equal to x cube plus y cube. ठीक है? अब कुछ हिस्सा हमने यहाँ पर ला दिया, हमें बस ये वाला लाना बाकी है। तो फाइनली देखो यहाँ पर ये वाले सेक्शन में और ये वाले सेक्शन में, ठीक है? यहाँ पर और यहाँ पर देखोगे कि x प्लस वाई जो है, x plus y same same है तो मैं इसे कॉमन कर सकता हूँ। होगा क्या? X plus y कॉमन कर लिया हमने। तो यहाँ पर देखो पावर थ्री है, कितनी पावर है? पावर थ्री है तो अगर आप एक x प्लस वाई कॉमन ले लोगे तो यहाँ पर पावर टू बच जाएगी। X plus y whole square, है ना? ध्यान देना यहाँ से। हमने पावर थ्री था, एक x प्लस वाई कॉमन ले लिया तो पावर दो बचेगी। और यहाँ पर पावर एक ही है और हमने एक कॉमन कर लिया तो ये नहीं बचेगा। मतलब ये हो जाएगा थ्री एक्स वाई और ये नहीं बचेगा। फिर हो जाएगा हमारा x cube plus y cube. अगर इतना समझ में आया हो तो बताओ, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो, अभी कहाँ, क्या है ना कि यहाँ पर आप ध्यान से देखो, x प्लस वाई का होल स्क्वायर है, क्या है? X प्लस वाई का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर आइडेंटिटी लगेगी, कितनी हो जाएगी? X square plus two x y और प्लस वाई स्क्वायर। यही तो आइडेंटिटी होती है, identity number first. X plus y का whole square, x square plus two x y plus y square. अब इसके प्लेस पर हमें पूरा राइट कर देंगे यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा? X square plus two x y और plus y square minus three x y. बाकी चीज़ें सेम रहेंगी, बाकी चीज़ों में हम कोई भी चेंज नहीं कर रहे हैं। तो इधर हो जाएगा एक्स क्यूब और प्लस वाई क्यूब। ठीक, अब मैं इस बार जो x cube plus y cube है इसको इधर राइट कर लेता हूँ। इज इक्वल टू है, चाहे हम इधर राइट करें चाहे हम इधर राइट करें, राइट कर सकते हैं। तो यहाँ यही रहेगा एक्स प्लस वाई। चेंज कहाँ पर होगा देखो, ये वाला एक्स वाई है और ये वाला एक्स वाई है, अंतर बस इतना है कि यहाँ पर प्लस टू एक्स वाई है और यहाँ पर माइनस थ्री एक्स वाई है। तो इनका साइन बड़ा है थ्री का, तो साइन क्या आएगा? माइनस में आएगा एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर साइन क्या आएगा? माइनस में आएगा। और थ्री एक्स वाई में से टू एक्स वाई माइनस हो जाएगा तो एक एक्स वाई बचेगा। अब मैंने आपको बताया कि एक हम लिखते नहीं हैं, ठीक है, तो बचेगा कितना? माइनस एक्स वाई, और ये वाई स्क्वायर बच जाएगा। तो आप ध्यान से देखो तो आपका फार्मूला प्रूव हो गया है, ठीक है, इट्स वेरीफाइड। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? वेरीफाइड। तो इतना आप राइट कर लो। ये आपका क्वेश्चन नंबर नाइन का फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट में सेकंड वीडियो में डालूंगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको कुछ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर दो। कमेंट बॉक्स तो करते ही नहीं हो यार, तुम लोगों ने कसम खा रखा है कि कमेंट नहीं करेंगे। बताया करो है ना कि कैसा लगा आपको video. Thank you class.